नमस्कार जी राजस्थान देख रहा है आप और मैं हूँ आपके साथ आयूशी शेकावत बुलिटिन की शुरुआत करता है ख़बर जैपुर से सामने आ रहे है आपको बता दे कि जैपुर में आज जल संकट नहीं आया पानी सूरजपुरा प्लांट के आगे बीसलपुर प कालंज यहां पर सामने आया अभी तो पाइपलाइन से पानी निकालने में वक्त लगेगा और उसके बाद लीकेज को दुरुस्त करेगा जल्दायवे भाग आपको उता दे कि बीसलाख की आबादी तक नहीं पहुचेगा पानी बड़ी जानकारी यहां पर आप तक को इस पूरे मामले को फिक्स करने में देखिए बहुत समय लगेगा इसका आतलन भी नहीं लगाया जा सकता है लेकिन यह निशित है कि आज पूरे दिन पानी के सप्लाई नहीं होगी और नहीं के वाल आज बल्की कल सुबै कि जो सप्लाई है वो भी पादित रही जानी कि दो मिलाजर के यह कहा जा ककता है कि जैपुर में जो पानी के सप्लाई है वो नहीं होगी आज और कल और तबसे बड़ी बातिये है कि लीकेज कापी ज्यादा है इस तरह से तूरत पूरा प्लांट के आगे लीकेज सुभारने का काम अभी तक शुरू नहीं हो पाया है वो बोने के कई भी का पानी का काम अब लिकेज सुभारो नहीं हो पाया है कि तक बस trump दोड़ी पर यह जो पानी कींद लिकने का कम तूर्पाया है जो जो अभी तक शुरू नहीं हो पाया है यह कि पाणी एक साुक्षचे में किप्री करोंको मीगतने है कर गारे में कैसी निडियल कि ऩी आप माणा जाएगाई थी की आप इसा قो पाला की से याезफेड वर्बादी हो लेकिन बड़ी बात हैं कि तकरीबं कारीबं तर फानी है उल्कुनदी में ड़क्रीब्स हमें यानि कि आज जैपुर में पानी की सप्लाई नहीं होगी और कल भी सवेरे जैपुर में पानी की सप्लाई पूरी तरह से बादित रहेगी यानि कि जल संकट है, जल संकट के समय जैपूर को ये ध्यान में रखना होगा कि जो पानी की सप्लाई नहीं हो पा रहे हैं तो पानी का संचय करके रखिए जी राधिस्थान नियूस ने कल भी पूरे शहर को अलट किया था जब ये ख़बर सामने आई थी, सबसे पहले कि तमाम जो जैपूर है उसमें जो जैपूर वाती है, उनको ये समझना चाहिए कि पानी का बड़ा लीकेज है तो कहीं न कहीं इस सिती गंभी हो सकती है और आज सवेरे जब कई लोगों तक पानी नहीं पोचा है पूरे जैपूर का पानी नहीं पोचा है तो मुसीबत जरूर होगी लेकिन ये समझना होगा कि आज और कल जैपूर के पानी की सप्लाई नहीं होगी तो कि option 5A की है, वीज सलपूर से line 6A की आ रही है इसके अलवा जैपूर में जो पानी की supply का कोई option नहीं है यानि कि 20 सलपूर से ही जैपूर का पानी आ रहा है लेकिन 20 सलपूर से आज और कल पानी नहीं आएगा क्योंकि बड़ा लीकेज है, लीकेज सुधारने में वक्त लगेगा, जो पाइपलाइन में पानी है पहले, वो निकलेगा, उसके बाद में लीकेज को सुधारने का काम किया जाएगा, यानि कि अभी घंटो लग सकते हैं पाइपलाइन से पानी निकालने में, इंजिनियर्स अभी पानी निकालना, लेकिन जो पानी है, उसको निकालने में वक्त काफी लगेगा, इसलिए आज और कल पानी की सप्लाइ बिल्कुल भी नहीं होगी, जी, बिल्कुल आशिस जिस तरह से आपने बताया कि इंजिनियर्स के सामने यहां पर चुनोती बहुत बड़ी तो व हमारे साथ जोडने के लिए और तमाम जानकारी साजा करने के लिए आपका धन्यवाद